Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। E-बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। आज का टॉपिक हमारा क्या रहने वाला है? Fewer opportunities and rigid expectations. Come opportunity और जो भाई रूढ़िवादी, जो रिजिड, जो कठोर एक्सपेक्टेशंस। रिजिड मैंने बताया ना कि आप कमेंट में या लिखोगे कि मैम ऐसा बताइए ऐसा बताइए, मैं बोलूँगी नहीं नहीं, जैसा बता दिया ना एक लाइन में बस वैसे ही। फिर आप आओगे क्या अगली बार से? नहीं आओगे। तो रिजिड, बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देना, जैसा कहा है वैसे ही करो, जैसा सोचा है वैसे ही करवाएंगे, ऐसा। Chapter हमारा है वुमेन का, मुझे लगा नेक्स्ट स्लाइड है तो भाई मैं ऊपर दिखा रही थी, देखो चलो यहीं आ जाते हैं। Chapter हमारा वुमेन का है, वुमेन कैसे वर्ल्ड को चेंज करती है। हमने इंट्रोडक्शन में बहुत अच्छे से देखा था एक चीज़ कि कैसे जो है डिस्क्रिमिनेशन होता है, इक्वालिटी के लिए वुमेन को स्ट्रगल करना पड़ता है। क्यों? उनके काम की वैल्यू नहीं की जाती, स्पेशली अगर कोई घर में काम कर रहे हैं, क्योंकि वो अर्न नहीं करती तो उनको डिवैल्यू किया जाता है, उन्हें माना जाता है कि नहीं ये तो कोई काम ही नहीं है। और अगर कोई काम करना चाहती है तो ऐसा माना जाता है कि यही काम औरतें करेंगी या ये काम तो मेन के लिए है, औरतें नहीं कर सकती, इस तरीके से। कुछ वुमेन्स का मूवमेंट्स हमने देखा था कि वो होने वाला है, मतलब हुआ था, तो इस Chapter में हम देखेंगे कैसे डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट वो मूवमेंट्स हुए थे, प्रोटेस्ट करा था, कैंपेनिंग वगैरह पूरा इस Chapter में हम समझने वाले हैं। वो हमने इंट्रोडक्शन में देखा था बेसिक सा। अब क्या कर दो, ये तो देखा था, आप लाइक कर दो, लाइक कर दो और शेयर कर दो, फटाफट से लाइक का बटन दबा दो और शेयर कर दीजिए, कृपया करके लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, फटाफट से लाइक कर दो, क्योंकि देखो लाइक करते रहना चाहिए। अगर अच्छा लगता है, टीचर एफर्ट्स डाल रही है, जैसे ही दिख रहा है, देख रहे हो, अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, तुरंत लाइक करो। भूलो मत कि करेंगे वीडियो एंड होने के बाद करेंगे, ठीक है। अगर आप कर देंगे ड्यूरिंग the video तो आपको समझ में आ ही जाएगा कि भाई टीचर कैसा पढ़ा रहा है, क्या पढ़ा रहा है। तो उस, उसकी भाई उसके लिए जो आपका लाइक है, आपका कमेंट है, वही उसके भाई पढ़ाई का मतलब पढ़ाने का रिजल्ट है बेसिकली। वरना हमें कैसे पता चलेगा? जैसे आप एग्जाम देते हैं, रिजल्ट आता है टेस्ट एग्जाम का, अब हमारा रिजल्ट तो आपके कमेंट्स और लाइक है, ठीक है। तो क्या कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। शेयर तो आपके भाई क्लासमेट्स की भलाई के लिए, अगर वो भूल जाते हैं, बिजी हो जाते हैं ना, बिजी लोग, है ना। चलो A lot of the children in Rosie ma'am's class drew women as nurses and men as army officers. Rosie ma'am की क्लास थी, स्कूल का बता रहे हैं, एक ऐसे एग्जाम्पल जैसा लिया स्कूल का। किसकी क्लास थी? रोजी मैम की क्लास थी। उसमें क्या बोला गया? उसमें बोला गया होगा ड्राइंग बनाइए आप, ठीक है, बनाइए ड्राइंग। कैसे ड्रॉ करा गया? वुमेन को एज नर्स, मैन को एज आर्मी ऑफिसर्स। अच्छा, अब आप ये सोचिए कि बच्चे हैं छोटे, वो क्या कर रहे हैं, उनको बोला है कि आप क्या करिए, आप ड्राइंग बनाइए। ड्राइंग में उन्होंने अपने अकॉर्डिंग ये बना लिया कि वुमेन नर्स और जो मेन है आर्मी ऑफिसर्स। क्यों ऐसा? ऐसा क्यों? वुमेन को आर्मी ऑफिसर्स नहीं बना सकते? वुमेन आर्मी में नहीं जा सकती, नेवी में नहीं जा सकती, पुलिस में नहीं जा सकती क्या? आप बताइए, क्या आज के टाइम में आपने वुमेन नेवी, पुलिस में और कह लीजिए आर्मी में देखा नहीं है क्या? पॉसिबल है ऐसा कि देखा ही ना हो? नहीं, बट जो माइंड में है, जो माइंड में है, जो सोसाइटी ने डाला है, जो एक इमेज बनी हुई है कि वुमेन तो नर्सेज बनेंगी और मैन आर्मी ऑफिसर्स, मतलब ड्राइंग ही ऐसी बना दी जिसमें क्लियरली वो कर दिया सेपरेशन, मतलब एक बता दिया भाई कि हाँ ये मेन के लिए, ये वुमेन के लिए। The reason they did this because they feel that outside the home too, women are good at only certain jobs. ये इसीलिए भी माना जाता है कि ये माइंड में बैठा है कि अगर वुमेन घर से काम कर रही है ना, तो वो वही काम करेंगी जिनमें वो गुड है, मतलब वो वही काम कर सकती है जिन कुछ चीज़ों में वो अच्छी है। तो the reason they did this, भाई ये रीज़न कारण जो जिन जो उन्होंने ऐसा इसलिए किया, वुमेन को नर्सेज बनाया है ना, और जो मेन को army officers, because they did this because they feel that outside the home too women are good at only certain jobs. मतलब अगर घर के बाहर कोई जॉब वुमेन करेंगी ना, कहा गया होगा उनसे कि आप ड्राइंग बनाइए कि वुमेन समझो घर से बाहर जॉब कर रही है या मेन की जो जॉब है, तो वुमेन को नर्स बना दिया। तो उन ऐसी मतलब बना रखा है कि जो वुमेन काम करती घर के बाहर तो कुछ ही काम कर सकती है अच्छे से, कुछ ही काम, वरना पायलट नहीं भाई, आर्मी ऑफिसर नहीं भाई, है ना, नेवी ऑफिसर नहीं, इंजीनियर नहीं, डॉक्टर नहीं, नर्स हाँ, टीचर हाँ, इस तरीके से कि वुमेन्स के लिए क्या सही है क्या नहीं है, कुछ ही कामों में वुमेन्स जो है अच्छे से कर सकती है। For example, many people believe that women make better nurses because they are more patient and gentle. अब ये माना जाता है कि जो वुमेन है वो वो बेटर, बहुत अच्छी नर्स बन सकती है। नर्स क्या करती है हॉस्पिटल में? आपने देखा है नर्स क्या करती है? अच्छा, कमेंट में मुझे बताओ कि आपने देखा होगा हॉस्पिटल में नर्स का क्या काम है। अगर आप हॉस्पिटल में नहीं नोटिस करा हो, आपने मूवी में देखा होगा, टीवी में देखा होगा, क्या करती है जो डॉक्टर है उनकी हेल्प करती है, उनको भाई बताएंगे कि इनका पल्स रेट इतना इतना जो ये आया है, ये लेवल आया है, इतना ये हो रहा है, जो भी हार्ट रेट इतनी, सब सब कुछ बताते हैं।
है ना, ये इनकी कंडीशन इस तरीके से मेजर करती है, ख्याल रखती है पेशेंट का, है ना, ड्रिप ड्रिप चढ़ाती है, हर चीज़ करती है नर्स, असिस्ट करती है डॉक्टर को, ये हमने देखा। तो ये मान रहे हैं कि वुमेन ऐसा बहुत अच्छे से कर सकती है, जैसे घर में मम्मी होती है ना, केयर करती है, हर चीज़ का ध्यान रखती है, नोट डाउन करती है, है ना, आपको भाई बहुत अच्छे से जेंटली बात करेंगी, केयर करेंगी, तो ऐसे ही नर्सेज बन सकती वुमेन। क्यों? क्योंकि उनमें बहुत ज़्यादा धैर्य, पेशेंट होता है और पेशेंस होता है, और वो बहुत ज़्यादा जेंटल होती है। कैसी होती है? जेंटल होती है। तो that means ये वो काम अच्छे से कर सकती है, ऐसा माना जाता है। आया समझ में कि नर्स क्यों बन सकती है वुमेन? क्योंकि वुमेन्स पेशेंस होता है वुमेन्स में और जेंटल होती है। This is linked to women's role within the family. ये किससे लिंक कर दिया? ऑब्वियसली फैमिली में हम ये इमेजिन कर रहे हैं ना कि अगर जो बच्चों ने उन्होंने ड्राइंग बनाई है कि वुमेन एज अ नर्स, औरतों को नर्स के तौर पे बनाया। नर्स क्या होती है भाई? केयर करती है पेशेंट की, ध्यान रखती है और खुद बहुत ज़्यादा पेशेंस होता है उनमें, आराम आराम से काम करती है, मैं टेंशन नहीं लेती कि अरे अगर पेशेंस नाराज, पेशेंट जो है नाराज़ हो रहा है या परेशान हो रहा है, तकलीफ में, तो डर गई, नहीं, पेशेंटली हैंडल कर, कर, करती है, है ना, उनको केयर करती है, उनको समझाती है, मोटिवेट करती है, पॉजिटिविटी लाती है, हर तरीके से डॉक्टर को असिस्ट करती है। तो that means हाँ, औरतें तो घर में भी ऐसी होती हैं, बड़ी ही आराम से काम करती हैं, है ना, घबराती नहीं है, मतलब कोई अगर बीमार होता है तो उनकी केयर करती है, जैसे बड़े बुजुर्ग बीमार होते हैं, किसी को चोट लग जाती है तो भाई दवाई पट्टी वगैरह करती है, है ना, ये सब करती है। तो ऐसा ही लिंक कर दिया कि हाँ ऐसा करती है तो वुमेन क्या है, नर्स बन सकती है, इस तरीके से। आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? तो क्या दिखाना चाह रहे हैं, बताना चाह रहे हैं कि कैसे हमने ये भाई बच्चे भी हैं वन या हम भी हैं, क्या करते हैं, लिंक करते हैं कि वुमेन जो घर में काम करती है बाहर भी उसी से रिलेटेड जॉब वो कर सकती है। क्लियर? चलो। Similarly, it is believed that science requires a technical mind and girls and women are not capable of dealing with technical things. ये सिमिलरली, अब ये तो बोल दिया है कि क्या वुमेन कर सकती है, तो इसीलिए इनको ये काम दे दो, इसीलिए इनको नर्स भाई बनने लायक हैं। अब इसका अगर ऑपोजिट बात करें, similarly it is believed that science requires a technical mind and girls and women are not capable of dealing with technical things. अब ऐसा कह दिया है कि साइंस, साइंस में तो चाहिए टेक्निकल माइंड, कैलकुलेशन, है ना, अच्छा फास्ट कैलकुलेशन, है ना, एनालिटिकल स्किल्स, मतलब अच्छी हाई इंटेलिजेंस बेसिकली चाहिए, अच्छा माइंड चाहिए टेक्निकल, टेक्निकल तौर पे। तो वुमेन ऐसा नहीं कर पाएंगे, वुमेन उसमें पुअर होती हैं, उनकी वो इतनी अच्छी नहीं होती इस चीज़ में, तो वो साइंस या साइंटिस्ट या ये सब काम नहीं कर पाएंगी। तो बोल रहे हैं ना कि वुमेन ये जो है इन टेक्निकल थिंग्स से मतलब जो को कैलकुलेट करने के लिए या उनको मैनेज करने के लिए केपेबल नहीं है, कि वुमेन भाई इंजीनियर नहीं बन सकती, है ना, और आर्किटेक्ट नहीं बन सकती, साइंटिस्ट नहीं बन सकती, क्योंकि टेक्निकल माइंड वुमेन नहीं चला सकती, ऐसा माना है।
Because so many people believe in these stereotypes, many girls do not get the same support that boys do to study and train to become doctors and engineers. अब ऐसा किसने लिख के भेजा है? क्या भगवान ने लिख के भेजा है कि नहीं नहीं लड़के ही इंजीनियर और डॉक्टर बनेंगे, लड़कियां सिर्फ नर्स और टीचर बनेंगी, ऐसा लिख के भेजा है क्या? नहीं। अगर मानो फॉर एग्जाम्पल आप में से कोई जिसमें कैपेबिलिटी है कि वो उसको पता है कि उसका एक ड्रीम है कि मुझे डॉक्टर बनना है या मुझे इंजीनियर बनना है, बट क्यों? अरे ये तो लड़की है। सिर्फ इसी धारणा में, इसी स्टीरियोटाइप, स्टीरियोटाइप क्या होता है आपने क्लास सिक्स में पढ़ा होगा, ये जो टर्म आया है ना स्टीरियोटाइप, इसका मतलब बताओ पहले तब समझ में आएगा। स्टीरियोटाइप जो टर्म है, क्या इसका कोई मीनिंग बता पाएगा मुझे? क्या होता है स्टीरियोटाइप का मीनिंग? क्लास सिक्स में आपने पढ़ा हुआ है, क्लास सिक्स में civics में स्टीरियोटाइप पढ़ा है और प्रेजुडाइज भी पढ़ा है। अगर अभी हम स्टीरियोटाइप की बात करें, किसी को फिक्स इमेज में बना के रखना, फिक्स इमेज कर दी कि वुमेन कैलकुलेशन नहीं कर सकती, वुमेन तो जेंटल होती है, तो क्या मेन जेंटल नहीं हो सकते? मेन सॉफ्ट स्पोकन नहीं हो सकते? कई आपने ऐसा देखा है कि बस आपके पापा गुस्से में रहते हैं और मम्मी बड़ी ही प्यार से बात करती है? कई बार मम्मी भी गुस्से वाली होती है और पापा बड़े जेंटल होते हैं, होता है कि नहीं होता? कहीं किसी की तो मम्मी, आप में से किसकी मम्मी, कितनों की मम्मी डॉक्टर्स होंगी, इंजीनियर्स होंगी, और पापा हो सकते हैं टीचर हो, टीचर हो सकते हैं, आर्टिस्ट हो सकते हैं, जरूरी थोड़ी कि वो भी वही वो, वो वही कर रहे हैं। तो कितने तो एग्जाम्पल ऐसे, बट ये जो स्टीरियोटाइप बनाया हुआ है, क्या स्टीरियोटाइप बनाया है? कई बार इन्हीं स्टीरियोटाइप के चलते जो बने हुए हैं कि वुमेन ये कर सकती है, ये नहीं कर सकती, मैन ये कर सकते, ये नहीं कर सकते, इसी के कारण अगर हम गर्ल्स या वुमेन्स की बात करें तो उनके हाथ से Opportunities चली जाती हैं, उनकी जो उनका टैलेंट है, उनकी कैपेबिलिटी, उसको भाई साइड कर दिया जाता है। किस बेसिस पे? सिर्फ स्टीरियोटाइप ये बांध रखा है कि लड़कियां ऐसा नहीं कर पाती, लड़कियां नहीं कर पाएंगी, डॉक्टर नहीं बन पाएंगी, इंजीनियर नहीं बन पाएंगी। तो उनके अंदर जो उनकी कुछ एम्स हैं, गोल हैं, उनकी कुछ इच्छाएं हैं, उनके कुछ ड्रीम्स हैं, वो नहीं पूरे हो पाते। क्यों? क्योंकि फैमिली सपोर्ट ही नहीं करती ना। फैमिली, सोसाइटी, अगर फैमिली कर भी रही है, मानो बातों में थोड़ा आ भी रही है, समझ रही, तो दूसरे भड़का देंगे बेसिकली, है ना, कान भर देंगे जो बोलते हैं, वो अपनी ओपिनियन दे देंगे कि अरे नहीं नहीं रहने दो, वो डॉक्टर वॉक्टर नहीं कर पाएगी, वो इतना टेक्निकल काम नहीं कर पाएंगी, इतने ध्यान से इंजीनियर वाला काम नहीं कर पाएंगी, क्यों करा रहे हो उसको, नर्स बना दो, टीचर बना दो, ये क्यों करा रहे हो, इस तरीके से। या पेरेंट्स बोलेंगे नहीं बेटा हम नहीं कर पाएंगे, फालतू तुम नहीं बन पाओ, हमें तो नहीं लगता डॉक्टर वॉक्टर कितना उसमें पढ़ाई चाहिए रहती, दिमाग चाहिए रहता है, नहीं नहीं तुम लड़की हो तुमसे नहीं होगा, एक बार लड़का होता तो चलो हम करते। तो क्या है ये इन कुछ स्टीरियोटाइप के कारण क्या हो रहा है, अगर उसका कोई ड्रीम है, वो केपेबल भी है तो समझा तो पा नहीं रही है, वो वो कोशिश करी बट मान ही नहीं रहे ना, क्योंकि माइंड में ऐसे डरा, एक बात किसी ने डाल दी कान में, एक बार डाल दी कान में तो ऐसा नहीं कि निकाल दे, नहीं वो कान को बंद कर दिया और बात बिल्कुल घूम रही है माइंड में, ऐसा कर दिया है, स्टीरियोटाइप बांध के रखा है, इमेज फिक्स करके रखी है। तो because so many people believe in these stereotypes, many girls do not get the same support that boys do to study and to train become doctors and engineers.
आया समझ में? मानो घर में अगर मानो कोई फैमिली जो स्टीरियोटाइप, स्टीरियोटाइपिकल फैमिली है, है ना, जो रूढ़िवादी, जो इन चीज़ों में मतलब कह सकते हैं जो ऐसी सोचती है, जिसकी सोच ही मतलब नैरो माइंडेड है बेसिकली कहेंगे, जो ये मान रही है जैसे घर में लड़का लड़की है ना, वो कह रहे हैं कि पापा मुझे डॉक्टर बनना है, वो भी कह रही कि हाँ पापा मैं भी डॉक्टर बनूंगी। मानो पापा डॉक्टर ही हैं, अब पापा को होता है ना बच्चे इंस्पायर होते हैं देखिए कि मुझे भी डॉक्टर बनना है, मेरे पापा बहुत अच्छे डॉक्टर हैं। लड़के ने बोला, बेटे ने बोला, बेटी भी बोल रही है, बेटी बोल रही डॉक्टर, चलो मानो वो बोल भी रहे हैं, मान भी रहे हैं, बट हो सकता है कि वो डॉक्टर ही सही, बट उनकी माइंड थिंकिंग नैरो है। वो बोलेंगे नहीं ठीक है बेटा आप कुछ भी कर लो, कहीं भी कुछ भी स्पेंड करा लो, आप टीचर बन जाओ, नर्स बन जाओ या और कुछ बन जाओ, बट डॉक्टर वॉक्टर रहने तो बेटा ये तो लड़के करते हैं, फालतू आप नहीं कर पाओगे, कोई मतलब नहीं, साल बर्बाद हो जाएगा, आपको टेंशन होगी, आप नहीं मैनेज कर पाओगे। ऐसा वो अपनी बेटी से कह रहे हैं और बेटे को कुछ नहीं बोल रहे। दैट मीन्स क्या है, नैरो माइंडेड सोच है, फिक्स इमेज है कि भाई नहीं मैं भी लड़का हूँ, देखो मैंने कितनी मेहनत से किया है तो मेरा लड़का कर लेगा, बेटा कर पाएगा, बेटी नहीं कर पाएगी, ऐसा वो सोच रहे हैं। तो ये क्या है स्टीरियोटाइप। तो जो सपोर्ट बेटे को मिल रहा है मतलब लड़कों को मिलता है, वो गर्ल्स को नहीं मिल पाता, इवन वो केपेबल भी हो फिर भी नहीं मिल पाता स्टीरियोटाइप के कारण। In most families, once girls finish school, they are encouraged by their families to see marriage and their main aim in life as their main aim in life. अब काफ़ी फैमिलीज में ऐसा होता है, काफ़ी, इवन मैं भी कॉलेज गई थी तो मैंने देखा था कि फर्स्ट सेकेंड ईयर की जो गर्ल्स थी हमारे साथ की, भाई मैरिड हो गई, मतलब शादी कर ली उन्होंने। अब ठीक है, उनको जो बचपन से वो देखती हैं कि शादी हो जाती तो उन्होंने भी कर ली, कुछ हो सकता है अगेंस्ट भी रही हो तो नहीं भी करी होंगी, बट काफ़ी लड़कियों को मैंने देखा भाई जो शादी कर ली उन्होंने, स्कूल कंप्लीट हो गया ना, कॉलेज भी चलो आ रही है, मानो कॉलेज भी आ रही है, बस ऐसे ही साइड पढ़ाई, साइड बिल्कुल प्राइवेट तौर पे कि मतलब रेगुलरली नहीं आ रही, बस कॉलेज आ रही है कि जस्ट फॉर्मेलिटी कि भाई हाँ ये कोर्स कंप्लीट करना है, और वो आ रही है क्यों, और शादी कर दी। नहीं करते ना, अभी एज ही क्या थी, एटीन नाइनटीन ट्वेंटी की, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी की रही होंगी, अभी से क्यों कर दी, कर देते बाद में, कॉलेज पूरा करने देते नहीं। कुछ फैमिली तो चलो वो तो थोड़ा बहुत पढ़ने भी दे रहे थे, जैसा मैं बता रही हूँ, कुछ फैमिलीज तो स्कूल के बाद बिल्कुल पढ़ाई बंद ना। In most families, once girls finish school, they are encouraged by their families to see marriage as their main aim in life. एक बार मतलब ऐसा होता है फैमिलीज में कि अगर लड़की का स्कूल खत्म तो उनके माइंड में मतलब ब्रेन वॉश या उनको माइंड में से भरा जाता है कि बेटा अब तो स्कूल भी हो गया है तो अब शादी कर देंगे तुम्हारी, है ना, माँ बाप का बोझ कम करो, टाइम से शादी कर लो, है ना, अगर अच्छा लड़का मिल गया तो भाई शादी करवा देंगे, अब तो तुम्हारा स्कूल हो गया है, कितना पढ़ोगी, क्या कर लोगी पढ़ लिख के, भाई करना तो वो एक डायलॉग है ना फिल्मी और टीवी में भी सुना है, करना तो भाई किचन का ही काम है, चूल्हा चौका बोलते हैं उसको, जिसको करना तो चूल्हा ही है, है ना, चूल्हे पे बोलते हैं ना वही जो गैस उसी को, कि वहाँ पे ही काम करना है, रहना किचन में ही, खाना ही बनाना है सबके लिए, तो क्यों इतना पढ़ना लिखना, शादी कर लो। तो ऐसे पेरेंट्स कई बार ऐसी मतलब फैमिलीज होती हैं जो गर्ल्स को इंकरेज करती हैं कि आप, आप, आपकी पढ़ाई हो गई, आपकी स्कूलिंग हो गई है, अब आप किसको अपने मतलब किसको कह सकते हैं? अपनी मैरिज को। मतलब आप, आप ये सोचो कि मैरिज अब एक इंपॉर्टेंट टास्क है, वो आपको कंप्लीट करना है, मैरिज आपको करनी है, शादी आपको करनी है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो मैरिज को क्या माना जाता है? मेन एम मान लेते हैं कि भाई ये एक इंपॉर्टेंट एम है, ऐसा मतलब माइंड में डाल देते हैं गर्ल्स के। क्लियर हुआ? तो ये क्या है, मतलब अगर वो केपेबल हो, उनको आगे पढ़ना हो, बट नहीं, पेरेंट्स ने डाल दी ना बात, और क्या करेंगे, इमोशनल कर देंगे। अब कुछ गर्ल्स होती जो इमोशंस में बह के चलो वो मान भी जाए, बट कुछ होती जो डिटरमिन होती तो वो नहीं मानती। चाहे कई गर्ल्स का तो ऐसा एग्जाम्पल देखा है भाई, जो अच्छी अच्छी पर्सनैलिटी से बोलती मैं घर से भाग गई थी, मैंने अपने सपने पूरे किए, ऐसा नहीं कि गलत काम के लिए, अपने सपनों को पूरे करने के लिए। जब घर में सपोर्ट नहीं मिल रहा तो कई बार ऐसे कदम उठाने पड़ते हैं। कोई भाई आईएएस ऑफिसर बन गया, कोई डॉक्टर बना है, कोई इंजीनियर बना है, मतलब मेहनत से, भले साइड में नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, बट अपनी मेहनत से साथ में पढ़ाई भी कर रहे हैं। क्लियर हुआ? आया समझ में कि कैसे क्या होता है, क्या भाई इम्पैक्ट डालती गर्ल्स की लाइफ में ये जो स्टीरियोटाइप है। स्टीरियोटाइप किसी को फिक्स इमेज में डालना कि ये लड़का कर सकता है, ये लड़की कर सकती है, लड़कियां जेंटल होती हैं, लड़के भाई जो हैं वो होते हैं, रोते नहीं हैं, इस तरीके से हमने लास्ट चैप्टर में भी देखा था। आगे बढ़े, चलो अच्छा ये बताओ, इसको समझ लिया, अभी तक लाइक किया कि नहीं किया? अगर लाइक करना भूल गए हो तो फटाफट से लाइक का बटन दबा दीजिए। लाइक करा, भूल तो नहीं गए? चलो, ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स। अब ये एग्जाम्पल है, किसका एग्जाम्पल है? यहाँ जो है हम इंजन ड्राइवर जो है लक्ष्मी ला-, लाकरा, इनके एग्जाम्पल से हम समझेंगे कैसे इन्होंने जो स्टीरियोटाइप है उसको तोड़ा। स्टीरियोटाइप क्या कि जो इंजन ड्राइवर्स हैं वो मैन ही हो सकते हैं। जो इंजन ड्राइवर्स हैं, है ना, ट्रेन में हम बोलते हैं ना ड्राइवर जो रहते हैं वो मैन ही हो सकते हैं। हमारे माइंड में भी आएगा, हम बोलेंगे अरे ट्रेन का ड्राइवर ने ट्रेन नहीं रोकी या ट्रेन के ड्राइवर ने ट्रेन रोक दी, तो माइंड में आएगा आदमी, मैन, वुमेन आएगी ही नहीं। सही बात है, बनी हुई ना, स्टीरियोटाइप बना रखा है, इसमें हमारी भी गलती नहीं है। जो साल दर साल लोग जो जनरेशन टू जनरेशन जो स्टीरियोटाइप बना रहे हैं वो अभी हमारे माइंड में फिक्स है, टाइम लगेगा उसको जाने में, और जा भी रहा है, ऐसा नहीं कि चीजें, अ, नहीं जा रही है, हो रही है, बदलाव हो रहा है। अब ऐसे ही भाई ये जो है 27 ईयर ओल्ड लक्ष्मी लाकरा, कहाँ से? From a poor tribal family in Jharkhand. Jharkhand की एक ट्राइबल फैमिली से, गरीब, ऐसी भी नहीं कि ठीक ठाक फैमिली से, वो भी ट्राइबल फैमिली से, जनजाति मतलब आदिवासी फैमिली से हैं, ठीक है, जिनका नाम है Lakshmi Lakra. Has begun to change things. उन्होंने क्या करा भाई, चीजों को बदलने की पूरी कोशिश करी। She is the first woman engine drivers for the Northern Railways. Northern Railways के लिए, नॉर्थ साइड की जो रेलवेज चलती है, नॉर्थ एरिया ऊपर साइड, नॉर्थ यहाँ है ना, जैसे हम बोलते हैं ये, ये वाला एरिया नॉर्थ, ये ईस्ट है, इस तरीके से ये नॉर्थ है, She is the first woman engine driver for Northern Railways, मतलब नॉर्दर्न रेलवेज के लिए वो पहली वुमेन इंजन ड्राइवर थी, पहली वुमेन इंजन ड्राइवर थी जो पुअर फैमिली से आई थी। Lakshmi's parents are not literate, जो लक्ष्मी के पेरेंट्स थे पढ़े लिखे नहीं थे। एक बार चलो पढ़े लिखे पेरेंट हो तो वो समझते भी हैं, बट सोचो इलिटरेट पेरेंट जो पढ़े लिखे नहीं है फिर भी अगर उन्होंने अपनी लड़की को सपोर्ट करा है ना, उन, उस, उसको इंजन ड्राइवर बनाया, जो लड़कियां बनती भी नहीं है, तो सोचो कितनी उन्होंने, कितने ब्रॉड माइंडेड रहे होंगे, सपोर्ट किया होगा। ऐसे पेरेंट्स भी होते हैं, हम ऐसा नहीं कह रहे कि सब एजुकेटेड होते हैं, कुछ लिटरेट इलिटरेट पेरेंट्स भी होते, होते हैं जो बेचारे खुद पढ़े लिखे नहीं होते, एक शब्द नहीं बोल पाते, मतलब पढ़ पाते लिख पाते, पर अपने बच्चों के लिए पूरा स्ट्रगल करते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं। और कुछ पढ़े लिखे पेरेंट्स भी होते हैं तो उनकी सोच ऐसी होती है कि नहीं नहीं ये लड़कियाँ नहीं कर पाएंगी, ये लड़कों के लिए ठीक है, ऐसा भी होता है। हर चीज़ ऐसा नहीं कि जैसा है फिक्स एक्सेप्शंस होते हैं। Lakshmi's parents are not literate but they struggled and overcame many hardship to make sure their children got an education. भाई वो खुद पढ़े लिखे नहीं है बट उन्होंने अपने बच्चों के लिए पूरी पूरी कोशिश करी, बहुत स्ट्रगल करा, बहुत मेहनत की, बहुत बुरे दिन देखे उनको, भाई उनको जो है उन, उनसे लड़ा, हार्डशिप मतलब मेहनत करी बहुत ज़्यादा, है ना, और अपने बच्चों को एजुकेशन दी। Lakshmi studied in a government school. Lakshmi किस में पढ़ती थी? लक्ष्मी गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ती थी, सरकारी स्कूल में पढ़ती थी। Even in school Lakshmi help with the house work and did odd jobs. School भी जाती थी, घर के काम भी करती थी, स्कूल भी जाती थी लक्ष्मी और घर के काम भी करती थी और जॉब्स भी करती थी। मतलब अब एज अ छोटे बच्चे ही हैं, स्कूल जाने वाले तो बच्चे ही होते हैं छोटे, तो वो भाई जिस जिस भी उनके कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग जो भी जॉब करती होंगी, जो भी उन्हें मिली होगी, तो समझो जॉब भी करती थी, स्कूल भी जाती थी और घर में भी हेल्प करती थी, कितने सारे काम करती थी। बट अगर इंसान अंदर से मोटिवेटेड है तो कोई कुछ नहीं कर सकता उसका। अगर वो भले इंसान दस घंटे की जॉब कर रहा हो बट उसके अंदर मोटिवेशन कि नहीं मुझे ये जॉब चाहिए, मुझे एग्जाम निकालना है, ये वाली जॉब चाहिए, तो कुछ ना कुछ करके वो टाइम मैनेज कर ही लेगा। जस्ट क्या चाहिए? मोटिवेशन चाहिए, पॉजिटिविटी चाहिए, हार्ड वर्क चाहिए। क्लियर? तो भाई क्या बता रहे हैं, किसका एग्जाम्पल ले रहे हैं हम, स्टीरियोटाइप को कैसे ब्रेक कर रहे हैं, किसके एग्जाम्पल से? लक्ष्मी लाकरा के एग्जाम्पल से हम समझ रहे हैं कि इनके पेरेंट्स कैसे थे, वो खुद इलिटरेट थे, पढ़े लिखे नहीं थे, बट वो अपने बच्चों के लिए, उन्होंने एजुकेशन के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की। जैसे ये है वो जिनके बारे में बात करें, लक्ष्मी के बारे में, ये है लक्ष्मी, नॉर्दर्न रेलवे की फर्स्ट फीमेल इंजन ड्राइवर। आगे बढ़े, चल। She studied hard and did well and then went on to get a diploma in electronics. बहुत मेहनत करी, बहुत मेहनत करी, मेहनत की होगी ना, जो घर के काम भी मैनेज कर रहा है, जो बेचारा और छोटी मोटी नौकरी भी कर रहा है, अर्न कर रहा है, और फैमिली भी गरीब है तो हेल्प करने के लिए, और पढ़ाई भी कर रहा है, मन में सपना है, उमंग है, मोटिवेशन भी है कि नहीं ये गोल तो मुझे पाना ही पाना है, तो उन्होंने बहुत मेहनत करी। She studied hard और अच्छे से भी पढ़ाई करी, और कहाँ गई, उन्होंने डिप्लोमा लिया इलेक्ट्रॉनिक्स का।
इलेक्ट्रॉनिक्स का उन्होंने डिप्लोमा लिया। She then took the railway board exam and passed it on her first attempt. मतलब मेहनत देखो, पहला रेलवे बोर्ड एग्जाम उन्होंने दिया, अब एग्जाम में बैठी है ना, पास वास हो गई वो, डिप्लोमा भी कर लिया, जो भी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रहती ना जॉब की, तो वो भाई क्वालिफिकेशन उन्होंने ली पूरी, क्यों मोटिवेशन भी था, मेहनत भी कर रही थी, और पहले अटेम्प्ट पे उन्होंने एग्जाम पास कर लिया। गवर्नमेंट एग्जाम है, गवर्नमेंट जॉब सोचो मिल गई, और जो रेलवे की रहती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट की रहती है। पहले अटेम्प्ट में उन्होंने पास कर लिया। पहला अटेम्प्ट में कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम पास करना इट्स वेरी प्राउड थिंग, मतलब उस पर्सन को तो कितना खुद पे प्राउड फील होता होगा। वो मेहनत की है ना, ऐसा नहीं कि लक, मेहनत की, लक कुछ नहीं होता। देखो लक कहने की बात ही होती है, अगर कोई बोलता है ना कि इसका लक अच्छा है, जैसे क्लास में आप सुनते हो इसका लक अच्छा है, इसके अच्छे मार्क्स आते हैं, लक फिर भी अगर कहने को हो तो एक दो एक आध बार चल सकता है। लक कब होता है? लक टर्न होता है जब आपकी मेहनत सही वक्त पे काम आ जाए, मतलब सही वक्त पे उसको उसका जो है रिजल्ट मिल जाए, तो वही उसको लक के फॉर्म में ले लो, क्योंकि उसको सही अपॉर्चुनिटी मिल गई और आपने उसके मेहनत करी और आपको सक्सेस मिल गई, तो उसी को लक समझो। ये लक मत समझो कि भाई अरे तुक्का लग गया, ऐसा लग गया, नहीं, मेहनत की ना उन्होंने, इसलिए फर्स्ट अटेम्प्ट में उन्होंने क्लियर करा। Lakshmi says I love challenges and the moment somebody says it is not for girls. होते हैं कुछ लोग, उनको अगर डिमोटिवेट करना चाहो ना तो उसको और मोटिवेशन के तौर पे लेते हैं। अगर मैं आपको कहूँ अभी कि ये चैप्टर आप, आप लोग नहीं समझ पाओगे, मैं कितना ही पढ़ा लूँ ना, आपके बस की बात नहीं है, रहने दो, अभी पढ़ाऊंगी भूल जाओगे, आप लोग ऐसे ही हो। तो कुछ लोग क्या मानेंगे, अरे मैम ने ऐसा बोल दिया तो नहीं समझ पाएंगे, मैम बोल रही है ऐसा। कुछ लोग हैं कि नहीं अब तो मैं करके दिखाऊंगा, अच्छा है और बोलो, मैं इसको और ऑपोजिट काम करके दिखाऊंगा। मतलब आप हमें चैलेंज दे रहे हो कि हम नहीं समझ पाएंगे तो अभी रुको, बताते हैं हम आपको, जब टेस्ट होगा ना तो अच्छे मार्क्स ला के बताएंगे। तो लक्ष्मी ने भी ऐसी बोला कि अगर कोई मुझे बोलता है ना कि भाई ये काम लड़कियां नहीं कर सकती, तो मुझे और अच्छा लगता है, मैं उसको चैलेंज के तौर पे लेती हूँ। मैं उसे क्या लेती हूँ, चैलेंज के तौर पे, चुनौती के तौर पे कि आपने बोला ठीक है अभी मैं बताऊंगी मैं क्या कर सकती हूँ। I make sure I go ahead and do it. वो ये ध्यान रखती कि मैं क्या करूँ आगे जाके भाई इसको करूँ। हम होते हैं ऐसे जिनको मजा आता है, कोई डिमोटिवेट करता है ना तो उन्हें और मोटिवेशन मिलता है, और मोटिवेशन मिलता है। अगर मैं किसी से बोलूं कि दो हैं, दो लोग हैं, मैं उससे बोलूं कि अरे ये, ये एग्जाम तुमसे नहीं हो पाएगा तो डिमोटिवेट हो जाएगा, और मैं बोलूँ कि ये एग्जाम तुमसे नहीं हो पाएगा तो बोलेगा कैसे नहीं होगा, अब करके दिखाता हूँ, चैलेंज दे रहे हो ना, अब तो करके ही दिखाऊंगा, उसके लिए पूरी मेहनत करूंगा, तुमने बोल कैसे दिया, मुझे तो पता है ना मैं कर सकता हूँ। तो ये क्या है उनको, मतलब अगर कोई इस तरीके से चैलेंज देता था ना कि लड़कियां नहीं कर सकती, तो उनको वो उसको चैलेंज के तौर पे लेती थी, मोटिवेशन और मिल जाता था उनको कि देखो अभी बताती हूँ, करके ही दिखाऊंगी। Lakshmi has had to do this, this several times in her life when she wanted to take electronics, when she rode motorcycles at Polytechnic and when she decided to become an engine driver. अब वो कह रही है कि भाई मैंने मेक श्योर करा कि ये मैं करूंगी और करके ही रहूंगी। तो बता रही है कि भाई कैसे उनकी लाइफ में सिचुएशंस बहुत बार आई, बहुत बार होता है ना कि अगर किसी से डिस्कस करा होगा, किसी को बताया होगा कि देखो मैं ये बनना चाहती हूँ, रेलवे इंजन रेल ड्राइवर बनना चाहती हूँ, तो लोग बोलेंगे अरे नहीं नहीं ये तो आदमियों का काम है, तुम क्यों कर रही हो। तो उनको बहुत अच्छा लगता था चैलेंज एक्सेप्ट करना। तो उनकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन बहुत बार आई है। होता है अगर कोई हटके कोई सोचे तो काफ़ी लोग आते हैं अपना भाई ज्ञान देने आते हैं, एक कान से सुनो दूसरे कान से निकालो, उल्टा उसको चैलेंज के तौर पर लो, डिमोटिवेट मत हो। जहाँ डिमोटिवेट हुए तार टूटा, फिर कुछ नहीं हो सकता। फिर दोबारा अगर कोई कुछ बोलेगा आप अच्छी मेहनत कर रहे हो, फिर तार टूटेगा, डिमोटिवेट हो जाओगे, एक टाइम बाद आप छोड़ ही दोगे वो काम। उसको चैलेंज के तौर पे लो, खुद पे भरोसा। देखो खुद पे भरोसा रखना सबसे इंपॉर्टेंट है। जहां आपने सोच लिया, आपको कॉन्फिडेंस है कि मैं कर लूंगा, तो आपकी बॉडी, आपको जब सबकॉन्शियस माइंड है वो उसी के अकॉर्डिंग आपको रिस्पॉन्स देगा, उसी के अकॉर्डिंग आपकी बॉडी, आपके जो आपकी जो चीज़ें हैं, जो सेंसेस है, उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। जहां आपने सोच पॉजिटिव रखी, सब चीज़ें पॉजिटिव ना हुई तो देखना ऐसा ही होता है। Power of positive thoughts, power of subconscious mind कह लो, या पावर ऑफ विजुअलाइजेशन। अगर आप विजुअलाइज कर लोगे ना कि मैं मैं आईएएस बन जाऊंगा, मैं आईएएस हूँ, मैं जा रहा हूँ, बढ़िया मेरे गाड़ी है मिली हुई है, मैं काम कर रहा हूँ लोगों के भले के लिए, तो ये आप सोचोगे ना, तो इसके लिए ऑटोमेटिकली अगर आप ये सोचते रहोगे, सोचते रहोगे, रात में सोच, सोने से पहले बोलोगे, सुबह उठ के अगर एक बार अफर्म अफर्म करोगे पॉजिटिव वर्ड्स खुद के लिए सेंटेंसेस, तो ये क्या है, आपके पूरी जो बॉडी की वाइब से पॉजिटिव हो जाएगी। आपका सबकॉन्शियस माइंड ऐसी ही चीज़ें आपको देगा, भेजेगा, आपके सिग्नल भेजेगा जो पॉजिटिव ही रहेगा। ऑटोमेटिकली चीज़ें पॉजिटिविटी में बदलेगी। ऐसा नहीं कि ईजी हो जाएंगी, पॉजिटिविटी में बदलेगी। मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे मौके आएंगे कि आपको तोड़ा जाएगा, डिमोटिवेट किया जाएगा, बट आप टूटेंगे नहीं, आप पॉजिटिव रहेंगे। ठीक है, ये अच्छी बात सिखा रही हूँ मैं आपको, देखना ऐसे ही होता है। तो लक्ष्मी ने बोला, वो पॉजिटिव माइंड के साथ ही, मतलब वो जो बता रही है उसके पीछे की बात यही ना, उनका माइंड पॉजिटिव रहा होगा, वो मोटिवेटेड रही होंगी अंदर से, इंट्रिंसिक मोटिवेशन होगा उनको, इंटरनली बहुत ज़्यादा मोटिवेट होंगी, उनको चैलेंज एक्सेप्ट करना जो मतलब बहुत पसंद होगा कि ठीक है बोलो। तो उन्हें कई बार ऐसी चीज़ें फेस करनी पड़ी। When she wanted to take electronics, भाई जब उन्हें इलेक्ट्रॉनिक्स लेना था तब भी लोगों ने कुछ बोला होगा। जब वो मोटरसाइकिल भाई जाती थी, है ना, मोटरसाइकिल दौड़ाती थी, चलाती थी पॉलिटेक्निक में, तब भी लोगों ने बोला होगा। And when she decided to become an engine driver, जब वो इंजन ड्राइवर बनना चाहती होंगी तब भी लोगों ने कुछ ना कुछ बोला होगा कि नहीं नहीं ये तो लड़कियों के लिए लड़के नहीं कर, मतलब लड़कों के लिए लड़कियां नहीं कर सकती। तो उन्होंने चैलेंज को क्या करा, एक्सेप्ट करा और करके दिखाया। उन्होंने कहा ना मेक आई मेक श्योर कि मैं इसे करूं, मतलब करूं ही करूं। ये समझ में आया कि नहीं आया, कैसे स्टीरियोटाइप को ब्रेक करा भाई लक्ष्मी ने। बहुत ही inspiring story, real story, real, ऐसा नहीं कि बस ले आए यहाँ पे, रियल है भाई। ये है लक्ष्मी। मोटिवेशन मिला? कमेंट में बताओ मोटिवेशन मिला कि नहीं मिला। Her philosophy is simple, as long as I am having fun without harming anyone, as long as I am doing well and helping any my uh, helping my parents, why should I not lead a lifestyle of my choice? वो कह रही हैं कि मेरी फिलोसफी क्या है, सिंपल है। मेरी जो फिलोसफी, जो मेरी थॉट्स हैं वो बहुत सिंपल है। मेरा ये मानना है कि मैं क्या चाहती हूँ भाई, मैं ज़िंदगी में फन, मतलब अच्छा अच्छी ज़िंदगी जीना चाहती हूँ, मैं किसी को हार्म थोड़ी पहुंचा रही। अगर मेरा सपना है कि भाई मैं इंजन ड्राइवर बनूं, या फॉर एग्जांपल अगर उस किसी का सपना है कि वो भाई आर्मी ऑफिसर बने कोई भी लड़की, तो वो उसकी सोच है ना, उसकी चॉइस है।
किसी को हार्म थोड़ी पहुंच रहा कि अगर वो सोचे कि अरे मैं इंजन ड्राइवर बनूं तो कोई किसी दो चारों को हार्ट अटैक आ गया, ऐसा तो नहीं हो रहा। वो अपनी मर्जी से कर रही है, वो अपने पेरेंट्स के लिए कर रही है, अपनी खुशी के लिए कर रही है, है ना। अपने पेरेंट्स को भाई अच्छी जिंदगी होते हैं सपने। आजकल तो ये न्यूज़ बहुत मिलती है, बहुत मिलती है कि सब्जी लगाने वाली की बेटी आईएएस बनी, है ना, भाई जो चौकीदार था, जो क्लर्क था, उनकी बेटी आईएएस बनी, है ना, जो भाई बेचारा जो क्या बोलेंगे जैसे झाड़ू वगैरह जो स्वीपर है भाई उनकी बेटी डॉक्टर बनी। मोटिवेशन, मोटिवेशन कुछ कर गुजरने की क्या इच्छा, परिवार के हालात देखते हुए, अपने हालात देखते हुए कि नहीं बदलना है, करके दिखाना है। बहुत सी ऐसी पर्सनालिटीज है भाई जिन्होंने किया है और आजकल तो ये बहुत हो रहा है ऐसा, तो मोटिवेटेड रहो। तो why should I not lead a lifestyle of my choice, फिर क्यों मैं अपनी चॉइस की लाइफस्टाइल नहीं लीड करूं भाई, मेरी मर्जी, मेरी लाइफ है, मुझे कुछ अच्छा करना है, मैं मुझे अपने पेरेंट्स के लिए कुछ अच्छा करना है। क्लियर हुआ, आया समझ में? तो ऐसे ही आपको भी सोचना चाहिए, दूसरों की नहीं सुनना चाहिए। क्या रिलेटिव कह रहे हैं, क्या लड़की कर सकती है, लड़का कर सकती, कोई मतलब नहीं। अगर लड़कों को डांस पसंद है भाई, इनको कुकिंग करना पसंद है, करिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कहाँ से लिया गया है? Adapted from driving a train by Neeta Lal, women's features services. Okay, तो किसके बारे में पढ़ा हमने भाई? हमने पढ़ा लक्ष्मी के बारे में, ठीक है। चलो, It is important to understand that we live in a society in which all children face pressures from the world around them. हाँ, ये होता है, आपके आसपास के जो लोग हैं आपको प्रेशराइज करते होंगे, रिलेटिव आते होंगे, अरे अभी इस क्लास में ना जब ये टेंथ में जाएगा ना तो उसको ना वो वाला कोर्स करा देना। अरे आपके मन में आपसे तो पूछो कि आपको क्या करना है, नहीं करना आपको कोई कोर्स। हो सकता है आपको आर्टिस्ट बनना हो, आपको पेंटिंग में इंटरेस्ट हो, आपको पेंटिंग से रिलेटेड कोई कोर्स करना हो, आपको एक्टिंग में इंटरेस्ट हो, आपको उससे रिलेटेड कोई कोर्स करना हो। वो कौन होते हैं बोलने वाले? और चलो वो बोल के चले गए, अब अगर आपके पेरेंट्स इन्फ्लुएंस में आ गए, प्रभाव में आ गए, तो वो तो भाई यही बोलेंगे कि हाँ वो बता के गए थे ना, उनकी बेटी ने भी ऐसा करा तो भाई हम भी अपनी बेटी को ये वाला कोर्स कराएंगे। तो चिल्ड्रन जो बच्चे हैं उनके माइंड में इस चीज़ का बहुत प्रेशर रहता है। हो सकता है आप में से कहीं ये सिचुएशन देखते भी आए हो, आपने नहीं देखी हो तो आपके भाई बड़े भाई बहनों जो टेंथ इलेवंथ में हो तो उन्होंने उन्होंने देखा हो कि जैसे ही बोलते होंगे कि भाई आपकी बेटी का ट्वेल्थ हो जाएगा ना तो उसको ना बैंकिंग का कोर्स करा देना, आपके बेटे का ये ट्वेल्थ हो जाएगा ना तो उसको ये भाई ये आर्मी वगैरह के इसके एग्जाम्स का वो करवा देना भाई प्रिपरेशन है ना ग्रेजुएशन के साथ साथ। अरे उससे तो पूछो, वो जाना चाहता है नहीं जाना चाहता आर्मी में, जाना चाहता है वेल, वेल एंड गुड, जाना चाहता है, सेम मैच हो रही वाइब्स, बहुत अच्छी बात है। नहीं हो रही फिर क्या करोगे, जबरदस्ती थोड़ी बना दोगे। एक कुछ टाइम के लिए वो कर भी लेगा बट कुछ टाइम बाद वो ऑटोमेटिकली छोड़ देगा। बेमन से कराया गया काम ज़्यादा देर नहीं टिकता, फोर्सफुली कराया गया काम, प्रेशर में कराया गया काम, प्रेशराइज करके ज़्यादा देर नहीं टिकता, ठीक है। तो भाई बहुत से सोसाइटी में ऐसे बच्चे होते हैं जो अपने आसपास के जो वर्ल्ड है उनसे बहुत इम्पैक्ट पड़ता है उनकी लाइफ में। रिलेटिव्स तो करते ही करते हैं, आसपास की आंटीज, अगर मम्मी चली गई जिनके भाई बच्चे आपके एज के हैं, देखो उसका देखो बच्चा 90% लेकर आया, अरे तो ठीक है, अपना जो है इंटेलिजेंस लेवल अलग अलग होता है, उससे क्या करना, ठीक है वो भी मेहनत करे, वो 70 लेकर आए तो कंपेयर मत करो ना। हाँ अच्छे से प्यार से मोटिवेट करो, कंपेयर नहीं। इसने तो नाकी कटा दी, मेरे को तो चार लोगों के सामने खड़े होने में शर्म आती है। देखो उसके बच्चे 90 नंबर ला रहे हैं, 90 परसेंटेज ला रहे हैं, वो 95 ला रहे हैं, और एक मैं हूँ मेरा बच्चा 70% ला रहा है। हो सकता है उसका टैलेंट किसी और चीज़ में हो भाई, वो ड्राइंग अच्छी करता हो, वो स्पोर्ट्स में अच्छा हो, नहीं स्टडीज़ को देखना है, और भी चीज़ें और भी फील्ड है। तो प्रेशर रहता है आसपास का, रहता है सोसाइटी का। आपने सोचा होगा, हमने भी देखा है ना, हम भी स्टूडेंट्स रहे तो इसलिए मैं इतने अच्छे से आपको बता पा रही हूँ। Sometimes these come in the form of demands from adults. कभी-कभी किन फॉर्म में आता है, जो अडल्ट्स हैं, बड़े लोग हैं, उनके डिमांड के फॉर्म में आता है। At other times they can just be because of unfair teasing by your own friends. और कई बार क्या होता है, जो आपके जो फ्रेंड्स हैं उन वो लोग चिढ़ाते हैं, वो टीज करते हैं। बॉयज आर प्रेशराइज, मैं इसको समझाऊंगी, पहले मैं रीड कर लूं। Boys are pressurised to think about getting a job that will pay a good salaries. भाई लड़कों में बहुत ही, मतलब अभी तो नहीं, अभी तो आप लोग छोटे हैं, जैसे आप कॉलेज में जाएंगे या हाँ कॉलेज में ही जाएंगे स्पेशली, उस टाइम से चीज़ें शुरू हो जाती हैं कि अच्छे से पढ़ो, अच्छे से कोर्स लो कि भाई अच्छे प्लेसमेंट मिले, क्योंकि लड़कों को तो कमाना होता है भाई, घर चलाना है, है ना। ये तो डायलॉग सुना होगा, शादी करके लानी, घर चलाना है भाई, हमें भी देना है, आपको अपना घर देखना है, घर परिवार बनाना है, तो भाई अर्न करो, अच्छा करो अर्न। लड़के ही करते हैं, लड़कों पर जिम्मेदारी होती है, लड़के घर में बैठेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। प्रेशराइज, टेंशन, अब एक रीज़न ये। दूसरा रीज़न ये, कई बार हमारे फ्रेंड्स ही चिढ़ा देते हैं कि अरे ये तो इससे तो होगा नहीं है, ये देखो हमारे इतने आए, तू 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 क्यों इतने कम लेकर आए भाई मार्क्स, तू भी एक काम कर, मैं हम ये जो कोर्स कर रहे हैं ना, मैंने जो सोचा तू भी वही कर ले, भले ही बेस्ट फ्रेंड है तो सेम होंगे क्या, मेरी बेस्ट फ्रेंड है तो वो पेंटिंग अच्छी करती है तो मैं सिंगिंग अच्छी करती हूँ, या मैं एक्टिंग अच्छी करती हूँ तो मैं कैसे उसकी तरह पेंटिंग, मुझे नहीं आती भाई, आपने देखी है मेरी ड्राइंग है ना, छुपा छुपा तो कुछ है नहीं, नहीं कर पाती मैं, मैं मुझे टीचिंग करना पसंद है, उसको पेंटिंग पसंद है, उसका एनालिटिकल स्किल अच्छी है, वो इंजीनियर है, तो क्या मैं भी बन जाऊँ, भले वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है, तो वो मुझे फोर्स नहीं कर सकती या मैं उसे फोर्स नहीं कर सकती। आप ही के कई बेस्टीज हैं, आपके आसपास के फ्रेंड्स हैं, सबके अलग अलग भाई टैलेंट होगा, हो सकता है मैच भी करे, ये भी हो सकता है कि सेम हो, मैं ऐसा नहीं कह रही, एक्सेप्शंस होते हैं, अलग अलग है। तो कई बार फ्रेंड्स बोलते हैं ना कि तू भी ये कर, मैं जो जा रही हूँ ना कोचिंग मैथ्स की जा रही हूँ, मैं मैथ्स की, मुझे ना सोशल की भी कोचिंग चाहिए, मैथ्स की भी चाहिए। अब आप बोलोगे नहीं सोशल तो मेरी अच्छी है, मैं कोमल मैम से सोशल पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, तो अब फोर्स करेगी नहीं चलो, तो ज़बरदस्ती कौन करेगा। तो ऐसे कई बार क्या होता है, अगर मैं तो फिर भी टीचिंग की बात कर रही हूँ, मतलब अगर और भी चीज़ों से फील्ड से रिलेटेड कि फ्रेंड्स कहते हैं ना कि भाई यार मैं तो ट्वेल्थ के बाद ये कोर्स कर रहा हूँ तो तू भी चल रहा है क्या, मैं भी आर्मी के लिए वो कर रहा हूँ, उसके लिए कोशिश पूरी है ना, तो मैं वर्कआउट के जाता हूँ, ये करता हूँ, तो आपको नहीं जाना ना आर्मी में, आपको नहीं जाना आर्मी में, तो ज़बरदस्ती जाओगे तो कई बार फ्रेंड्स टीज करते हैं, फ्रेंड्स की बातों से। कई बार क्या होता है फैमिली की भी डिमांड रहती है कि अरे मेरा बच्चा, मेरा तो सपना है, जैसे बच्चे मतलब बड़े होने लगते हैं, जैसे ही स्कूल जाने लगते हैं, मेरा तो सपना है कि मैं अपनी बेटी को भाई डॉक्टर बनाऊंगी। पापा बोलेंगे मेरा तो सपना है कि भाई मैं अपने बेटे को इंजीनियर बनाऊंगा। अरे उनसे तो पूछो, चलो ठीक है आपने सपना बता दिया, अभी वो भी श्योर नहीं, धीरे धीरे जब वो ग्रो करेंगे, क्या आप पक्का श्योर है? मतलब मैं ऐसा नहीं कह रही कि हो सकता है कुछ बोले कि हाँ मैं डॉक्टर ही बनना चाहता हूँ, मुझे भी इंटरेस्ट है, मेरे मम्मी जी का सपना मैं पूरा करूँ, कुछ ऐसे भी होते हैं, बट जो नहीं कर पाते, जिनकी इंटरेस्ट ही नहीं है ना, इंटरेस्ट आना चाहिए बेसिकली किसी चीज़ के लिए। अब मेरी मम्मी कहेगी कि नहीं कोमल को तो भाई जो है वो क्या बोलते हैं इंजीनियर बनना चाहिए, बट मुझे टीचिंग में इंटरेस्ट है, तो मैं कब तक उनकी सुनूंगी, करूंगी तो वही काम इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट है तभी तो इंटरेस्ट से आपको पढ़ा रही हूँ। अब अगर मुझे टीचिंग में मानो इंटरेस्ट नहीं होता, मैं ऐसे पढ़ाती तो क्या मैं यहाँ होती? मुझे सिलेक्ट ही नहीं करते, नहीं रखते, फिर मैं कैसे पढ़ाती? मानो कर भी लिया तो समटाइम्स दीज, हाँ तो ऐसा होता है वैसा होता है। आपको लग रहा है ना अगर मैं आपसे कनेक्ट कर रही हूँ, आपको बता रही हूँ, तो मुझे इंटरेस्ट है मेरे काम में, आया समझ में? तो कई बार जो दूसरों की डिमांड होती है, ये जो सोसाइटी का प्रेशर होता है, ये जो फ्रेंड्स टीज करते हैं, या जो बॉयज़ को प्रेशराइज करा जाता है कि लड़कों को भी अर्न करना चाहिए, तो कई बार इन चीज़ों के कारण भी हमारे माइंड में इम्पैक्ट पड़ता है, ये जो स्टीरियोटाइप्स बना रखे। आया समझ में? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बहुत अच्छे से मैंने इजी वे में आपको समझाने की कोशिश की है, बिल्कुल रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, जो आप देखते आए हैं। नहीं देखा तो आपने हो सकता है अपने बड़े भाई बहनों के साथ देखा हो, या आप में से कुछ ने सुना भी हो, तो ये बिल्कुल रियल लाइफ एग्जाम्पल है कि भाई ऐसा होता है। आया समझ में? कमेंट में बताओ, फटाफट से कमेंट बताओ कि हाँ आ गया है समझ में, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और लाइक कर दो, क्या कर दो, लाइक कर दो। समझ में आ गया ना तो फटाफट से लाइक का बटन दबा दो। चलो मजा आ रहा है, अच्छी बातें सीखने सिखाने में मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है चैप्टर के साथ साथ मैं आपको कुछ अच्छा सिखाऊं, मोटिवेट करूं। सिर्फ टीचर पढ़ाने के लिए नहीं होता, टीचर होता है आपको अच्छा इंसान बनाने के लिए, प्रोडक्टिव मतलब नेशन के लिए, आप इस देश के लिए कुछ अच्छा करें, खुद के लिए कुछ अच्छा करें, अपनी फैमिली के लिए कुछ अच्छा करें, तो ये होती है टीचर। तो भाई टीचर के लिए क्या कर दो, फटाफट से लाइक का बटन दबा दो। चलो, They are also teased and bullied, bullied if they do not behave like other boys. कई बार तो भाई लड़कों को, हम लड़कियों की भी बात कर रहे थे, बट अगर लड़कों की भी बात करें तो उनके साथ भी भाई ये गलत होता है। पूरी तरह हम ये नहीं कहेंगे कि लड़की पूरी तरह औरतों के साथ ही गलत होता है, पूरी तरह लड़कों के साथ बिल्कुल सही होता है, फेयर होता है। नहीं, कई बार लड़के भी ऐसी सिचुएशन फेस करते हैं जहां वो बोल नहीं पाते। हम बोलते हैं ना घर में, अरे औरत है, औरत तो फिर भी रो लेगी, पर आदमी लोग तो या पापा लोग तो बिल्कुल, या भैया लोग तो रोते ही नहीं है। क्या उनको प्रॉब्लम नहीं होती, उनको दुख नहीं होता, उनको किसी बात का मतलब टेंशन नहीं होता, बट वो दिखाते नहीं। क्यों? उनको सोसाइटी ने ऐसा बना रखा है कि लड़के टेंशन में नहीं दिखने चाहिए, लड़के नहीं रोने चाहिए, अरे लड़के उदास नहीं दिखने चाहिए, हंसी उड़ाते हैं कि लड़के हो भाई, तुम बॉयज हो, तुम स्ट्रांग हो, लड़कियां रोती हैं। तो कई बार वो अपने इमोशंस अंदर ही दबा के रखते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि जब उन्हें बुली किया जाता है, कोई परेशान करता है, टीज करता है, किस बेसिस पे कि अरे तुम तो लड़कों की तरह बिहेव ही नहीं कर रहे, लड़कों की तरह बनो ना, ये क्या तुम प्यार से बात करते हो, जेंटली रहते हो, थोड़ा टफ बनो, वर्कआउट करो, है ना, अर्न करो। अगर उसे नहीं अर्न करना अभी, अभी वो पढ़ रहा है, उसको उसको फोर्स करा जाता है कि देखो उसका बेटा कॉलेज पास हुआ नहीं, जॉब तो कर रहा है और तुम हो कि अभी पढ़ ही रहे हो, तुम्हें क्या कुछ करना नहीं है, तो सोच रहा है ना, वो भी अपने हिसाब से करेगा। फोर्स किया जाता है कि वो देखो लड़की अपनी लड़के होने का फ़र्ज निभा रहा है, जॉब कर रहा है ना, अर्न करना है, क्योंकि वो लड़का है उसको तो करना है, और तुम लड़के हो तुम घर में बैठे हो। अरे तो कुछ बैठ नहीं सकता वो, कुछ वो भी सोच रहा होगा ना, उसको सोचने तो दो, उसको उतना प्रोसेसिंग टाइम तो दो। You may remember that in your class six book you read, uh, read about how boys at an early age are encouraged not to cry in front of others. आपने क्लास सिक्स की बुक में पढ़ा होगा, पढ़ा होगा, डेफिनेटली पढ़ा होगा कि ये कहा जाता है कि भाई लड़के ना किसी के सामने रोते नहीं है, लड़के लोगों के सामने किसी के सामने रोते नहीं, ऐसा कहा गया है। ये आपने क्लास सिक्स में पढ़ा होगा, जैसे कि अभी मैंने बताया कि लड़कों को बचपन से ही ये प्रिपेयर किया जाता है कि नहीं, <laughs> वो एक डायलॉग है ना मूवी का कि मर्द को दर्द नहीं होता। अरे दर्द एज इन उसको दुख नहीं होता, पीड़ा नहीं होती, उसको टेंशन नहीं होती, एंग्जाइटी नहीं होती, होती है बिल्कुल होती है, बट वो दिखा नहीं पाते ना, क्योंकि दिखाएंगे तो लोग हंसेंगे। <laughs> अरे लड़का होके रो रहा है, देखो तो, जैसे लड़कियां ही हैं, खड़ी हैं लड़कियां या कोई भी खड़ा है, देख लिया क्लास में एक लड़का इमोशनल हो रहा है ना थोड़ा सा, तो अरे ये रो रहा है, क्या हो गया, तो मैम बोलेंगे, इवन टीचर्स भी कई बार बोल देती, पेरेंट्स भी बोल देते, क्या लड़के होके रो रहा है यार, लड़का है तू, लड़की थोड़ी लड़कियों जैसे रो रहा है। अरे हो सकता है उसको बहुत कोई अंदर से बहुत ज़्यादा दुख हो, कोई परेशानी हो, तो वो नहीं कंट्रोल कर पाए, रो रहा है तो रोने दो ना भाई। किस क्या रोने पे क्या किसी ने, भगवान ने, गॉड ने, किसी ने ठप्पा लगाया, लिखा है, स्टैंप लगा दिया कि नहीं लड़कियां ही रो सकती, लड़के तो बस हंसते नहीं, उनको भी दुख होता है। तो ये आपने क्लास सिक्स में पढ़ा होगा डेफिनेटली कि लड़के, बॉयज डोंट क्राई। इवन छोटे बच्चे ही रहते हैं, जब धीरे धीरे चलते गिर जाते तो बोलता रहता है no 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 boys don't cry, नहीं रोते, अच्छा बच्चा है मेरा राजू, मेरा मुन्ना, इस तरीके से। तो क्या वो रो नहीं सकते? ठीक है, चल, तो बचपन से ही उनके माइंड में डाला जाता है। तो कई बार उनको ऐसी सिचुएशन आती है, डेफिनेटली आती है हर किसी की लाइफ में कि उनको रोना भी आए, दुख भी हो, तो नहीं दिखा पाते। क्यों? क्योंकि चार लोग सवाल पूछने आ जाएंगे ना, एक बार लड़की रोएगी तो चलो ठीक है, गर्ल्स इमोशनल हो जाती है, पर लड़के रोएंगे तो क्या हो गया, ये रो रहा है, अरे वो आज, आज ना वो अमन रो रहा था, अरे वो समीर रो रहा था, देखा तुमने कैसे रो रहा था लड़कियों से, अरे वो रो सकता है, उसको दुख है। समझ में आया, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब ये देखो, इसके बारे में पढ़ते हैं। Xavier was happy with the result of his class 10th board exams. अब ये स्टोरी बोर्ड है, किसको पढ़ेंगे हम? स्टोरी बोर्ड को पढ़ेंगे। किसकी? जेवियर की। जेवियर क्या था? हैप्पी था रिजल्ट से, जो क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जाम्स है।
क्लास टेंथ के, भाई टेंथ है, बोर्ड एग्जाम्स होते हैं। Though his marks in science and math were not high, he had done well in his favorite subjects, history and languages. अब हालांकि वो खुश था अपने रिजल्ट से, कैसे? उसके जो मार्क्स थे जेवियर के साइंस और मैथ्स में अच्छे नहीं थे। साइंस और मैथ्स में उसके मार्क्स जो है हाई नहीं थे इतने, लेकिन उसके मार्क्स जो है हिस्ट्री और लैंग्वेजेस यानी हिंदी इंग्लिश में अच्छे होंगे, सोशल साइंस वगैरह हिस्ट्री और ये लैंग्वेजेस में अच्छे थे, बट मैथ साइंस में इतने अच्छे नहीं थे। When his parents saw his report card, however, they did not look pleased at all. जब इसका रिपोर्ट कार्ड, किसका, जेवियर का रिपोर्ट कार्ड उसके पेरेंट्स ने देखा, उनको कोई खुशी नहीं हुई, मतलब ऐसा वो खास कोई खुश नहीं दिखाई दी। ऐसा नहीं है कि मन में खुशी नहीं हुई, बट एक जेन्युइन कि अरे वाह क्या बात है बेटा, congratulation, I am so proud of you, बहुत अच्छा करा, देखो तुम्हारी मेहनत रंग लाई। ऐसा नहीं मतलब कि अच्छा ठीक है, पर ये इस तरीके का होता है ना थोड़ा सा डाउट एक कि क्या ये। My goodness Xavier, you have managed only 65% in maths, your marks in physics are low too. अभी जब पेरेंट्स कह रहे हैं, ये जो है मम्मी पापा और ये तो जेवियर है, ये कह रहे हैं कि जेवियर ये क्या, तुम्हारे तो मैथ्स में कितने, तुम्हारे तो मैथ्स में 65% है और फिजिक्स में भी तुम्हारे मार्क्स कम है, फिजिक्स साइंस के अंदर आता है। जेवियर कह रहा है I know mama, but it's okay because I don't want to take maths or science, I want to study history. अब उसने बोला जेवियर ने कि it's okay mummy, मुझे नहीं है इंटरेस्ट, ठीक है मैंने इतना कर लिया कि मैं इसमें पास हो जाऊं, अच्छे थोड़े मार्क्स ले आऊं, एवरेज एक जितना, और मुझे हिस्ट्री में इंटरेस्ट है, मैंने उसमें इतना ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा इतना फोकस नहीं करा। I know mama but it's okay, it's okay चलता है, because मैं मैथ्स और साइंस नहीं लेना चाहता ना इलेवेंथ में, मुझे हिस्ट्री स्टडी करनी है, क्योंकि टेंथ में, टेंथ के बाद इलेवेंथ में जाते हैं तो सब्जेक्ट चॉइस मिलती है ना, बोर्ड एग्जाम का रिजल्ट आता है, उसके बाद हम सब्जेक्ट चूज करते हैं कि भाई अब हम पास हो गए हैं तो अब आपको मैथ साइंस लेना है या आपको आर्ट्स लेना है, आर्ट्स में हिस्ट्री वगैरह आता है, या आपको कॉमर्स लेना है, ठीक है। तो जेवियर ने कहा it's okay, मुझे तो हिस्ट्री स्टडी करनी है, ऐसा उसने बोला। आगे बढ़े, चलो। Why do you want to take history? Think about your future. You have to get a good job. History will not help. It has no scope. अब भाई उनकी पापा ने कह दिया, बोला ना पेरेंट्स ने, क्या है स्टीरियोटाइप, एक फिक्स इमेज बना रखी है कि ऐसा नहीं है, ऐसा करो तुम्हें अच्छी जॉब चाहिए, मतलब लड़के हो तुम, अगर यही सब में इन चक्करों में पड़े रहोगे, स्कोप नहीं रहेगा तो अर्न कैसे करोगे। हमने देखा था ना लड़कों को फोर्स किया जाता है, यहाँ पे लड़कों से रिलेटेड बात है कि अर्न करो, लड़कों को अर्न करना होता है ना। तो उसने बोला, उनके पापा ने क्या बोला, why do you want to take history, तुम हिस्ट्री क्यों लेना चाहते हो भाई, अपने फ्यूचर के बारे में सोचो ना, तुम्हें जॉब चाहिए, जॉब की तुम्हें जरूरत है भाई, तुम्हें अच्छी जॉब पानी है, हम उम्मीद कर रहे हैं तुमसे, हिस्ट्री हेल्प नहीं करेगी, इसका कोई स्कोप नहीं है।
But but I don't like math और साइंस। अब उसने कहा बट मुझे मैथ्स और साइंस नहीं पसंद है ना। ऐसे ही बोलते हैं ना हम कि पापा मम्मी बोलते हैं ना कि तुम, जैसे मेरे फादर मदर ने कहा था कि तुम मैथ साइंस ले लो, मैंने कहा नहीं मुझे नहीं है मैथ साइंस में इंटरेस्ट, मुझे मुझे कॉमर्स लेना है, ऐसा मैंने भी बोला था, मेरे साथ भी होता, वो चाहते थे इंजीनियर बनूं, मुझे नहीं बनना, मुझे नहीं इंटरेस्ट। तो ऐसे ही वो कह रहे कि मुझे मैथ्स और साइंस नहीं पसंद है, ठीक है चलो। Be sensible, son. Take maths and you can study computer side by side. The job market for computers is very good. ये अब अपनी जो ओपिनियन दे रहे हैं, ठीक है, उसके अच्छे के लिए दे रहे हैं, बट ये अपनी ओपिनियन है ना, उसका इंटरेस्ट तो नहीं है। ये क्या बोल रही है भाई, मदर उनकी बोल रही है कि थोड़ा दिमाग लगाओ, सेंसिबल बनो भाई, मैथ्स लो, मैथ्स लो और कंप्यूटर की भी पढ़ाई साइड बाय साइड चलाते रहो। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर का ना आजकल बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोप है। हाँ सही बात है, IT sector हो गया ये सब में, और आजकल हर जगह कंप्यूटर की नीड है, है ना, कुछ भी काम में कंप्यूटर तो मस्ट है। तो आप क्या करो, कंप्यूटर ले लो आप और मैथ्स सब्जेक्ट ले लो, कंप्यूटर साइड बाय साइड पढ़ते रहो, ठीक है। तो इससे आपको क्या समझ में आया? इससे हमें समझ में आता है कि क्या कर रहे हैं, कुछ समझ में आया इससे, इस, इस पूरे टॉपिक से हमें समझ में आया कि वो किसी और चीज़ में इंटरेस्टेड है, पर उसको फोर्स कुछ और चीज़ों को लेने के लिए किया जा रहा है, वो हिस्ट्री लेना चाह रहा है, उसको नहीं मतलब है अभी स्कोप से, उसको इंटरेस्ट जिस चीज़ में, जैसे देखो इंटरेस्ट जहाँ होता है ना तो अपने आप रास्ता बन जाता है, ये ध्यान रखना। ये मत सोचो उसका स्कोप कितना है कितना नहीं है। आप हार्डवर्क करो, लॉयल रहो, ऑनेस्ट रहो अपने हार्डवर्क के थ्रू, अपने हार्डवर्क के प्रति, और आगे बढ़ते जाओ अपनी लाइफ में और इंटरेस्ट दिखाते जाओ, तो अपने आप रास्ते खुलेंगे, कहीं ना कहीं से आपको अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली मिलेगी। पढ़ाई कभी वेस्ट नहीं होती। अगर आप ये सोच के कर रहे हो कि मजबूरी है, नहीं, कहीं ना कहीं लाइफ के किसी ना किसी भाई पड़ाव पे या किसी ना किसी भाई ऐसे सिचुएशन पे या ऐसा कुछ पार्ट आएगा आपकी लाइफ का, फेज आएगा बेसिकली, जब आपको ये पढ़ाई ज़रूर काम आएगी। तो भाई ये चैप्टर हमने देखा कि कैसे कुछ Opportunities रहती है और जो rigid expectations है, ये एक्सपेक्टेशन ही तो थे, ये रिजिड ही तो थे कि तुम्हें अच्छी जॉब चाहिए तो मैथ साइंस लो ना, कंप्यूटर पढ़ो ना, ये हिस्ट्री में कोई स्कोप नहीं। rigid expectations आप एक्सपेक्ट कर रहे हो अपने बेटे से, उसको नहीं पढ़ना, उसको नहीं इंटरेस्ट आया समझ में। जैसे हमने अभी लक्ष्मी का एग्जाम्पल देखा, तो लक्ष्मी, लक्ष्मी के एग्जाम्पल से हमने समझा जो स्टीरियोटाइप बना था कि लड़की हो तुम इंजन ड्राइवर बनोगी, बाइक चला रही हो, बट उन, उन, उन्होंने चैलेंज के तौर पे लिया। तो जो एक्सपेक्टेशन है सोसाइटी की, लड़की है तो बाइक ना चलाए, लड़की है तो ड्राइवर ना बने, भाई लड़की है तो नर्स बने। क्लियर हुआ? I hope आपको ये टॉपिक बहुत बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने बहुत ही ज़्यादा इजी से इजी में रियल लाइफ एग्जांपल से समझ रिलेट करके समझाने की पूरी पूरी कोशिश करी। तो कमेंट में मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आपको अच्छा लगता है और समझ में आता है। इसी के साथ ये टॉपिक और ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट से देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और हंड्रेड परसेंट फ्री अवेलेबल है।
आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.